शायद ये ईद भी फीकी ही निकल जाएगी। सरकारी नौकरी मिल जाती तो भाई को भी अच्छी परवरिश दे पाता, पर इस महंगाई में कहाँ जाएं कोचिंग करने।
ईद मुबारक भैया। मैं देख रहा हूँ बहुत दिनों से आप कोचिंग को लेकर बहुत परेशान हो, तो लीजिए मैं आपके लिए कोचिंग ले आया।
कहाँ से लाए इतने सारे पैसे?
भैया आपने जो ईदी दी थी ना।
मतलब तूने ईदी के सारे पैसे मेरी कोचिंग में उड़ा दिए?
नहीं भैया, सारे पैसे नहीं उड़ाए हैं, टेस्टबुक ने हमको ईदी दी है।
मतलब?
मतलब ईद के मौके पे सुपर कोचिंग दे रहा है सभी कोर्सेज पे डिस्काउंट, यानी टेस्टबुक की तरफ से सभी एस्पिरेंट्स को ईदी।
जी हाँ, इस ईद के मुबारक मौके पर टेस्टबुक लेकर आया है टेस्टबुक की ईदी, जहां पर सभी सुपर कोचिंग पर मिलेगा अप टू 90% ऑफ एंड 33% की एक्स्ट्रा वैलिडिटी। तो अगर आप इन एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं तो अभी जाइए और ऑफर का लाभ उठाइए।
नमस्कार दोस्तों, very good afternoon to all of you. Testbook SuperCoaching में आप सभी का स्वागत है, सभी का वेलकम है। दोस्तों दोपहर के 12 बज चुके हैं और आपके सामने 70th BPSC exams के लिए सामान्य विज्ञान का ये सेशन आ चुका है, जिसमें आज हम क्वेश्चन के माध्यम से सामान्य विज्ञान के टॉपिक्स में जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उनको हम डिस्कस करेंगे। और ये हमारा मॉक नंबर 7, जैसा कि एवरीडे ये क्लास आपकी 12 से लेकर के 1 बजे तक चलती है, जिसमें हम बहुत ही शानदार क्वेश्चन पर चर्चा करते हैं जो आपके बीपीएससी और अपकमिंग स्टेट पीसीएस एग्जाम्स के लिए बेहद ही महत्वपूर्ण है। बहुत ही शानदार आपका सेशन है। तो गाइड सभी लोग जल्दी से जुड़ जाइए और जल्दी सभी लोग सेशन को शेयर कर दें, लाइक कर दें, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग जुड़ें। एक शानदार सेशन मैं आपके सामने लेकर के आ चुका हूं और बिल्कुल शानदार तरीके से, ठीक है, हम डिस्कस करेंगे। क्लियर गाइस? तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा सेशन। सेशन जो आपका है क्वेश्चन के माध्यम से साइंस को हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। तो गाइस सामान्य विज्ञान का ये सेशन आपके बीपीएससी एग्जाम्स के लिए मॉक नंबर 7, ये सेवन पार्ट आपका है। गाइस स्टार्ट करते हैं आज का हमारा सेशन। 70th BPSC की जो हमारी मास्टर क्लासेस है हमारे ऑनलाइन स्टडी प्लेटफॉर्म पर हमारे ऑल एजुकेटर्स द्वारा every Monday to Friday conduct होती है। इनका लिंक वाईटी वीडियो के डिस्क्रिप्शन के साथ सुपर कोचिंग ऐप पर मिलेगा, वहां से आप लिंक को, ठीक है, ज्वाइन कर सकते हैं। साथ ही गाइस सुपर कोचिंग का 70वीं बीपीएससी के लिए संकल्प बैच ये आपका ऑनगोइंग है और इस बैच के माध्यम से 70वीं बीपीएससी की तैयारी करने वाले छात्रों को सुपर कोचिंग देता है एक ही सब्सक्रिप्शन में वन स्टॉप सॉल्यूशंस, जिसमें हम आपको प्रोवाइड कराते हैं live plus recorded classes, mentorship session, answer writing session plus Bihar special और आपका करंट अफेयर्स। साथ ही दोस्तों ये मेरा टेलीग्राम चैनल है Brajendra सर टेस्टबुक, जिसका स्कैन कोड आपके सामने, इसको स्कैन करके आप पहुंचेंगे मेरे टेलीग्राम चैनल पर, जहां से आपको डेली वाईटी सेशन के पीडीएफ नोट्स, डिस्कशन के साथ doubt solving, direct interactions, quizzes and polls भी आपको मिलेगा।
साथ ही गाइज SuperCoaching का 70वीं BPSC के लिए जीएस फाउंडेशन संकल्प बैच ये आपका ऑनगोइंग है और इस बैच के माध्यम से 70वीं BPSC की आपकी प्रीलिम्स और मेंस की संपूर्ण तैयारी कराई जाएगी हमारे ऑल एजुकेटर्स के द्वारा। तो गाइज जुड़े SuperCoaching के साथ और अपने 70वीं BPSC exams की तैयारी को सफल बनाएँ और अपने गवर्नमेंट जॉब पाने के सपने को पूरा करें। साथ ही गाइज SuperCoaching की जो आपकी है ईद स्पेशल सेल, और इस सेल के माध्यम से ईद स्पेशल सेल जो आपकी है, इस सेल के माध्यम से 70वीं BPSC का कोर्स आपको मिलेगा मात्र 2436 रुपए में। ये आपका ओनली प्राइस है और ये वैलिड है आपका टेंथ टू, ठीक है, ट्वेल्थ अप्रैल यानी कि 10 से 12 अप्रैल तक। ईद सेल जो आपकी है, इस सेल के माध्यम से BPSC 70 का कोर्स, ठीक है, मिलेगा बहुत ही कम डिस्काउंट में। तो जल्दी करें, इस ऑफर का लाभ लें, ठीक है, और मैक्सिमम डिस्काउंट के लिए कूपन कोड में अप्लाई करें ब्राजेंद्र। तो दोस्तों जुड़ें BPSC SuperCoaching के साथ और अपने सपनों को साकार करें। तो चलिए पहला क्वेश्चन मैं लेकर के आपके सामने आ रहा हूं। क्वेश्चन नंबर 1, सभी लोग गाइस जो भी सेशन में आ चुके हैं सेशन को एक बार शेयर और लाइक जरूर कर दें ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग जुड़ें, क्योंकि शानदार क्वेश्चन जैसा कि आप एवरीडे देखते हैं। चलिए पहला प्रश्न आपके सामने आ चुका है, XOO संक्रमण। क्वेश्चन नंबर 1 जो आपका है ये लिखा है आपका XO संक्रमण जेंथोमोनास, ठीक है, ओराइजी पी, ठीक है, ओराइजी पी ओरिजा जो आपका बैक्टीरिया है, ठीक है, जीवाणु के कारण ये जो संक्रमण आपका होता है जेंथोमोनास ओराइजी, ठीक है, जेंथोमोनास ओराइजी पी ओराइजी के माध्यम से ये जो संक्रमण आपका होता है, इसके रिगार्डिंग कौन सा कथन आपका सही है। XOO संक्रमण, नाम सुना होगा आपने, XOO संक्रमण इन्फेक्शन, जेंथोमोनास, ठीक है, ओराइजी पीवी ओराइजी बैक्टीरिया के कारण ये जो इन्फेक्शन होता है, इसके रिगार्डिंग कौन सा कथन सही है। क्वेश्चन नंबर 1 आपके सामने आ चुका है, पहला प्रश्न आपके सामने है। अब यहां पर देखिए लिखा है आपका, यह चावल में एक गंभीर बैक्टीरिया लीफ ब्लाइट बीमारी का कारण बनता है। It causes a serious bacterial leaf blight disease in rice. इसे बैक्टीरियल ब्लाइट के नाम से भी जाना जाता है। It also known as bacterial blight disease. यह एक ग्राम नकारात्मक बैक्टीरिया है। It is a gram negative bacteria. यह XOO Xanthomonas oryzae P oryzae नामक जीवाणु के कारण होता है। It is caused by bacteria called XOO Xanthomonas oryzae P oryzae bacteria के कारण होता है। नीचे यहां पर कोड दिया है, इस कोड से आपको आंसर का चयन करना है। चार आपके कथन और इसके बाद कोड आपका नीचे है। कौन कौन से कथन XO संक्रमण से रिलेटेड आपके क्या है, सही है। शानदार क्वेश्चन और बिल्कुल शानदार तरीके से आंसर देना है। पहला प्रश्न आपके सामने आ चुका है।
नीचे आपके ऑप्शन दिए हैं और ऑप्शन यानी कोड आपका, कोड से आपको चयन करना है। तो यदि हम बात करें चावल में एक गंभीर बैक्टीरियल लीफ ब्लाइट बीमारी, लीफ ब्लाइट यानी कि पत्ती जो रोग आपका होता है, लीफ ब्लाइट, पत्तियाँ डैमेज होती हैं, सही लिखा है। इसे बैक्टीरियल ब्लाइट के नाम से जानते हैं, सही लिखा है। एक ये नेगेटिव, ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया के कारण, ये भी सही लिखा है। और इसका कारण, इस संक्रमण का कारण जो आपका है जेंथोमोनास जीवाणु, ठीक है, जेंथोमोनास ओराइजी पी ओराइजी जो आपका है जेंथोमोनास, ये बैक्टीरिया इस रोग का कारण है, तो ये भी आपका सही लिखा है। यानी कि एक, दो, तीन और चार, चारों स्टेटमेंट सही लिखे हैं, तो आंसर आपका हो जाएगा डी। चावल का, ठीक है, जो लीफ ब्लाइट रोग है आपका, लीफ ब्लाइट रोग ऑफ राइस, ठीक है, याद रखिएगा। तो राइट आंसर यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा, डी। डी आपका करेक्ट आंसर होगा। क्लियर गाइस, समझ में आ गया सभी को? चलिए, सभी कथन सही है। अगला प्रश्न आपका है, क्वेश्चन नंबर टू है आपका, राष्ट्रीय कामधेनु आयोग के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? राष्ट्रीय काम कामधेनु आयोग, नेशनल कामधेनु जो आपका कमीशन है, इसके बारे में कौन सा कथन सही है ये आपको बताना है। वैसे मैं आपको बताना चाहूँगा, राष्ट्रीय कामधेनु आयोग की यदि हम बात करते हैं, नेशनल राष्ट्रीय कामधेनु आयोग, नाम सुना होगा आप सभी ने। कामधेनु आयोग जो आपका है, इसकी स्थापना 6 फरवरी 2019 को, 6 फेब 2019 को किसके द्वारा? माननीय, ठीक है, prime minister, honourable prime minister Narendra Modi, Narendra Modi के द्वारा, खुद नरेंद्र मोदी ने इसकी स्थापना की थी, ठीक है, नरेंद्र मोदी द्वारा ये स्थापित आपका किया गया था। नेशनल कामधेनु कमीशन जो आपका राष्ट्रीय कामधेनु आयोग के संदर्भ में कौन से कथन सही है ये आपको बताना है। Which of the following statement are correct about Rashtriya Kamdhenu Aayog? इसका उद्देश्य आधुनिक वैज्ञानिक साधनों पर पशुपालन को बढ़ावा देना है। इसका उद्देश्य मवेशियों की नस्लों का संरक्षण और सुधार करना है। इसका गठन केंद्रीय मंत्रालय के कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय के तहत किया गया है। अब यहाँ पर नीचे कोड आपके दिए हैं, कोड आपके दिए हैं एक तीन दो तीन एक दो और एक दो तीन। तो इनमें से आपको बताना है कि कौन सा सही है। क्वेश्चन नंबर टू जो आपका है बताएँगे। दूसरा प्रश्न आपके सामने आ चुका है, जल्दी से फटाफट क्वेश्चन पढ़ें, ऑप्शन पढ़ें, आंसर दें गाइज। और सभी लोग जो भी सेशन में जुड़े हैं, सेशन को शेयर और लाइक करते जाइए। ये शानदार क्वेश्चन आपको कहीं देखने को नहीं मिलेंगे, ठीक है। प्रत्येक दिन के जो डेली क्वेश्चन है घिसे पिटे, वो सब जगह आपको मिलते हैं, ठीक है भैया। जहाँ पर आपको ऑप्शन में प्रॉब्लम हो ना, मुझसे बोल दीजिएगा, मैं बता दूँगा। टिकर रहेगा, टिकर रहेगा। डी ऑप्शन में लिखा एक दो तीन, डी जो आपका ऑप्शन है लास्ट में दिख नहीं रहा, उसमें लिखा तीनों, मैं बोल दूँगा आपको जहाँ पर नहीं दिखेगा, लेकिन आपको आंसर यहाँ पर बताना है। तो गाइस देखो, कामधेनु मिशन, गायों की नस्लों में सुधार करना, वैज्ञानिक साधनों पर पशुपालन को बढ़ावा देना, सही लिखा है। इसका उद्देश्य मवेशियों की, विशेषकर गायों की नस्लों का संरक्षण और क्या करना, सुधार करना, सही लिखा है। इसका गठन केंद्रीय कृषि मंत्रालय के किसान कल्याण मंत्रालय के तहत किया गया था, ये गलत लिखा है क्योंकि इसका गठन खुद नरेंद्र मोदी ने किया था, ये कोई मंत्रालय के अधीन नहीं है। इसका गठन किसके द्वारा, खुद नरेंद्र मोदी के द्वारा किया गया था। कब किया गया था, 6 फरवरी 2019 को। तो तीसरा कथन गलत है आपका, पहला और आपका दूसरा सही है, तो राइट आंसर आपका हो जाएगा सी, पहला और दूसरा। तीसरा कथन आपका गलत है, सी आपका क्या होगा, करेक्ट आंसर। ठीक है, पहला दूसरा सही है। ठीक है, यहां पर आपका राइट आंसर जो होगा याद रखिएगा। ठीक है, कोई भी मंत्रालय के अधीन नहीं है, इसका गठन सीधे प्राइम मिनिस्टर ने खुद किया था, प्राइम मिनिस्टर जी ने खुद ही किया था, इसलिए पहला दूसरा सही है, लेकिन तीसरा कथन आपका क्या है, गलत लिखा है, तो याद रखिएगा सी आपका राइट आंसर होगा। चलिए अगला क्वेश्चन आपका है, क्वेश्चन नंबर थर्ड है आपका, कोलाइडल घोल में बिखरे हुए चरण कणों द्वारा प्रकाश के प्रकीर्णन को इसके माध्यम से गुजारने को के रूप में जाना जाता है। कोलाइडल सॉल्यूशन, कोलाइड विलयन, कोलाइडल सॉल्यूशन से जब हम किसी प्रकाश किरण को गुजारते हैं तो देखा होगा, ठीक है, प्रकाश किरण आपकी क्या हो जाती है, ठीक है, प्रकीर्णित, ठीक है, प्रकीर्णित, और प्रकाश किरण जहां से गुजरती है उसका मार्ग स्पष्ट रूप से हमें दिखाई देने लगता है। इस घटना को या इसे किस रूप में जाना जाता है? Option number A photo electric प्रभाव, टिंडल प्रभाव या रमन प्रभाव या ब्राउनी गति, किस नाम से जानते हैं? कोलाइडल सॉल्यूशन में जब हम किसी प्रकाश किरण को गुजारते हैं तो प्रकाश किरण का प्रकीर्णन, प्रकाश के प्रकीर्णन को इसके माध्यम से गुजारने पर, ठीक है, इसका पाथ जो है, प्रकाश का, लाइट का पाथ है, वो हमें दिखाई देता है। ये देखो, ये नॉर्मल विलयन है, लेकिन ये आपका कोलाइड, ये आपका क्या है, कोलाइड है, ये केवल नॉर्मल विलयन है, ये केवल विलयन है और ये आपका क्या है, कोलाइड विलयन है। और जब हम प्रकाश किरण को गुजारते हैं तो यहाँ पर आप देखिएगा, ये देखो यहाँ पर येलो कलर में इसका पाथ हमें क्या होता है, दिखाई देता है, ये पाथ हमें दिखता है। और इस प्रभाव को हम किस नाम से जानते हैं, टिंडल प्रभाव के नाम से जानते हैं। टिंडल प्रभाव अध्ययन किया था टिंडल ने, इसलिए इसे टिंडल इफेक्ट, यहां पर इसका पाथ दिखाई देता है जब किसी कोलाइड विलयन से गुजारते हैं तो इसे टिंडल प्रभाव के नाम से जाना जाता है। तो राइट आंसर जो आपका होगा, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, बी। बी आपका क्या होगा, राइट आंसर होगा क्वेश्चन नंबर थर्ड का। अगला क्वेश्चन आपका है, चौथा प्रश्न है, अनुवांशिक सामग्री का आदान प्रदान होता है। अनुवांशिक सामग्री का आदान प्रदान होता है, ठीक है, यहां पर आपका लिखा है बडिंग, इस तरीके से इसको लिखेंगे, ये बडिंग है आपका, ठीक है, बडिंग या यौन प्रजनन या अलैंगिक प्रजनन या वानस्पतिक प्रजनन, ठीक है, बडिंग द्वारा या सेक्सुअल रिप्रोडक्शन द्वारा या असेक्सुअल रिप्रोडक्शन द्वारा या वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन के द्वारा जो आपका है अनुवांशिक सामग्री, जेनेटिक ट्रेट्स जो आपके इंटरचेंज होते हैं, अनुवांशिक सामग्री का जो आपका है आदान प्रदान किस प्रकार के जनन के द्वारा होता है।
अब देखिए जनन में आपका क्या है, दो विधियां हैं, रिप्रोडक्शन यानी जनन, जनन की दो विधियां, एक आपका होता है लैंगिक, ठीक है, लैंगिक जनन, और एक आपका होता है अलैंगिक, लैंगिक और आपका अलैंगिक, ठीक है। लैंगिक जनन जिसे हम क्या कहते हैं, यौन प्रजनन कहते हैं, और इसी यौन प्रजनन के माध्यम से ही अनुवांशिक, ठीक है, गुण आपके जेनेटिक जो आपके क्या है, ट्रेट हैं, ये आपके क्या होते हैं, ट्रांसफर यानी कि आदान प्रदान होता है, अलैंगिक में नहीं होता है। ये सब आपके अलैंगिक है, ये आपका अलैंगिक है, ये भी आपका अलैंगिक है, ये भी आपका अलैंगिक है, लेकिन ये आपका सेक्सुअल है। तो यहाँ पर आंसर जो आपका हो जाएगा सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, ठीक है, जो आपका अनुवांशिक सामग्री का आदान प्रदान होता है, किसके द्वारा होता है आपका, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के द्वारा आपका होता है। तो राइट आंसर यहां पर क्वेश्चन नंबर फोर का क्या हो जाएगा गाइस, बी। सभी लोग दोस्तों जो भी सेशन में जुड़े हैं सभी लोग सेशन को शेयर और लाइक करते जाएं ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग जुड़ें। शानदार क्वेश्चन, अभी तो केवल ये ट्रेलर था, अब क्वेश्चन आपके स्टार्ट हो रहे हैं, ठीक है। दो क्वेश्चन आपने देखे स्टेटमेंट वाले, दो देखे नॉर्मल वाले। अब यहां से पूरी पिक्चर अभी आपकी शुरू होनी बाकी है। क्वेश्चन आपका है बोलबैचिया पद्धति, बोलबैचिया पद्धति, बोलबैचिया मेथड का कभी-कभी कभी-कभी निम्नलिखित में से किस एक के संदर्भ में उल्लेख होता है। नाम सुना होगा आपने बोलबैचिया मेथड, ठीक है, बोलबैचिया जो आपकी मेथड है, तो बोलबैचिया मेथड का आपने नाम सुना होगा। कभी-कभी इसका उपयोग किस एक के संदर्भ में होता है। ऑप्शन नंबर ए, मच्छरों से होने वाले विषाणु रोगों के प्रसार को नियंत्रित करने में, शेष सस्य क्रॉप रेजिंग से संवेष्टन सामग्री पैकिंग मटेरियल बनाने में, जैव निम्नकरणीय प्लास्टिकों का उत्पादन करने में, या जैव मात्रा के ऊष्म रासायनिक रूपांतरण से बायोचार का उत्पादन करने में। बोलबैचिया मेथड का कभी-कभी जिक्र निम्नलिखित में से किस एक के संदर्भ में किया जाता है। बोलबैचिया मेथड क्या है यह आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर फाइव आपके सामने है, शानदार क्वेश्चन है आपका, तो बिल्कुल यहां पर बताएंगे कि बोलबैचिया सिस्टम, तो बोलबैचिया मेथड जो आपकी है गाइस, इसका उपयोग कभी-कभी किस संदर्भ में, मच्छरों से होने वाले विषाणु रोगों के प्रसार, जैसे आपने देखा होगा एडीज, ठीक है, एडीज इजिप्टी मच्छर जो आपका है वायरस और एजिट एडीज एजिप्टी मच्छर के कारण जो आपका होता है, कौन सा रोग होता है, ठीक है, देखा नाम सुना होगा आपने डेंगू ज्वर, डेंगू ज्वर जो आपका होता है, तो वायरस, ठीक है, जो रोग है, प्रसारित रोग है, मच्छरों से होते हैं, विषाणु रोग जो कि मच्छरों से आपके होते हैं, इनके प्रसार को नियंत्रित करने के लिए बोलबैचिया मेथड का नेम उल्लेखित होता है। तो बोलबैचिया मेथड जो आपकी है मच्छरों द्वारा, ठीक है, मच्छरों द्वारा होने वाले विषाणु रोगों के प्रसार के नियंत्रण के लिए बोलबैचिया मेथड का यूज करते हैं। तो राइट आंसर जो आपका होगा ए, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा गाइस, ए आपका राइट आंसर होगा। तो क्वेश्चन नंबर फाइव का करेक्ट आंसर आपका ए है।
छठवां क्वेश्चन आपका है एरियल मेटाजेनोमिक्स। एरियल मेटाजेनोमिक्स ये लिखा है आपका, ये शब्द यहाँ पर देखिएगा अच्छे तरीके से। एरियल मेटाजेनोमिक्स निम्नलिखित में से किस एक स्थिति को सबसे सही निर्दिष्ट करता है? Aerial metagenomics, aerial metagenomics best describes which one of the following, ठीक है, सिचुएशंस, किस एक स्थिति को सबसे अच्छे तरीके से उल्लेखित करता है, संदर्भित करता है? एरियल जेनोमेटिक्स जो आपका है मेटाजेनोमिक्स है, किसी पर्यावरण में वायु से डीएनए प्रतिदशाओं को एक बार में इकट्ठा करना, किसी पर्यावास की पक्षी जातियों की अनुवांशिक रचना को समझना, गतिशील प्राणियों से रुधिर प्रतिदर्श लेने के लिए वायुवाहक युक्तियों का प्रयोग करना, भूमितल और जल निकायों से पादप एवं जंतु प्रतिदर्श एकत्र करने के लिए अगम्य क्षेत्रों में ड्रोन भेजना। तो यहाँ पर देखो शानदार आपका क्वेश्चन है, बहुत ही अच्छा प्रश्न है आपका कि एरियल मेटाजेनोमिक्स, एरियल मेटाजेनोमिक्स किस एक स्थिति को सही तरीके से निर्दिष्ट करता है, ये आपको बताना है। एरियल, ठीक है, मेटाजेनोमिक्स के बारे में आपने पढ़ा होगा तो आप सभी लोग जानते होंगे, और यदि नहीं पढ़ा होगा तो आपको मालूम नहीं होगा कि एरियल मेटाजेनोमिक्स क्या होता है। तो एरियल मेटाजेनोमिक्स जो आपका है गाइस, ठीक है, मैं आपको यहाँ पर बताना चाहूँगा, एरियल मेटाजेनोमिक्स का मतलब होता है किसी पर्यावास में वायु से, देखो एरियल लिखा है ना, एरियल, तो देखो एरियल से आपको याद रखना था एरियल, एरियल से आपका क्या है, आपका एयर। यहाँ पर थोड़ा सा इसे क्या है मैच किया करो, जब भी कोई ऐसा क्वेश्चन आता है जो आपको नहीं संदर्भित है, कभी-कभी देखा होगा एक शब्द ही उस वर्ड का, ठीक है, पूरा मीनिंग आपका दे देता है, उस वर्ड का पूरा मीनिंग दे देता है, ठीक है। एरियल स्काई से रिलेटेड मतलब क्या, हवा, सिंपल। तो किसी पर्यावास में collecting DNA sample from the air in a habitat at one time, किसी पर्यावास में वायु से डीएनए प्रतिदर्शों को एक बार में क्या करना, इकट्ठा करना, ठीक है, वायु से, ठीक है, कोई भी आपका क्या हैबिटेट है, कोई भी हैबिटेट, एक हैबिटेट यानी कि पर्यावास जहाँ पर जीव रहते हैं वहाँ पर वायु से डीएनए के सैंपल को एक ही बार में इकट्ठा करना, यही आपका है। तो राइट आंसर आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा गाइस, ए आपका राइट आंसर होगा। Collecting DNA sample from the air in a habitat at one time, that is called aerial metagenomics. इसे ही हम एरियल मेटाजेनोमिक्स के नाम से जानते हैं। तो करेक्ट आंसर यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा, ए, ठीक है, ए आपका हो जाएगा। आपने ड्रोन से पढ़ा होगा वो अलग है आपका, ठीक है, यहाँ पर एरियल मेटाजेनोमिक्स आपका राइट आंसर ए है। Question number seven, micro satellite DNA, micro satellite DNA निम्नलिखित में से किस एक मामले में प्रयोग किया जाता है? Micro satellite DNA, माइक्रो सैटेलाइट डीएनए निम्नलिखित में से किस एक मामले में प्रयोग किया जाता है आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर जो आपका है, ठीक है, अब धरती पुत्र भाई, धरती पुत्र क्या है, अलग अलग तरीके से पढ़ते हैं, हो सकता है कोई बात नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, अभी समझ लो इसको, इस तरीके से यहाँ पर बताना है। माइक्रो डीएनए, ठीक है, माइक्रो सैटेलाइट डीएनए सूक्ष्म उपग्रह डीएनए निम्नलिखित में से किस एक मामले में प्रयोग किया जाता है? प्राणी जात की विभिन्न जातियों के बीच विकास परक संबंधों का अध्ययन करना, स्टेम कोशिकाओं को विविध प्रकार्यात्मक ऊतकों में रूपांतरित होने के लिए उद्यम करना, उद्यान कृषि के पादपों के क्लोनी प्रसार को संबंधित करना, किसी समष्टि में श्रृंखलाबद्ध औषध परीक्षण कर औषधों की प्रभावकारिता का आकलन करना। माइक्रो सैटेलाइट डीएनए का डीएनए का, ठीक है, किस एक मामले में प्रयोग किया जाता है? निम्नलिखित में से किस जगह पर माइक्रो सैटेलाइट डीएनए आपका यूज होता है? क्वेश्चन नंबर, ठीक है, क्वेश्चन नंबर जो आपका है सेवन, सातवां प्रश्न आपके सामने है गाइस। क्वेश्चन पढ़िए, ऑप्शन पढ़िए, आंसर दीजिए। तो माइक्रो सैटेलाइट डीएनए का यूज आपका होता है प्राणी जात की विभिन्न जातियों, ठीक है, प्राणी जात यानी कि जो आपका एनिमल किंगडम है, इसकी विभिन्न जातियों के बीच विकास परक संबंधों का अध्ययन किसके तहत किया जाता है? माइक्रो सैटेलाइट डीएनए के अंतर्गत किया जाता है। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा A, to study the evolutionary relationship between different species of animals. Right answer यहां पर क्या हो जाएगा गाइस? ए, ए आपका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है, ए आपका क्या है? राइट आंसर है, याद रखिएगा। तो ए आपका क्या है दोस्तों? करेक्ट आंसर है। इस तरीके से यहां पर आपको बताना है, याद रखेंगे, ठीक है। प्रश्न कहां से आए हैं भाई? प्रश्न वहीं से आते हैं जहां से, ठीक है, हमको क्या है एग्जाम देना होता है, ठीक है, प्रश्न आपके वहीं से आते हैं जहां से हमें क्या है एग्जाम देना होता है। तो यहां पर राइट आंसर जो आपका होगा, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका? ए हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन आपका है क्वेश्चन नंबर एट, आठवां प्रश्न आपका है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स. निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, consider the following statement. Automobile और एयरक्राफ्ट में प्रयुक्त होने वाले अवयवों के विनिर्माण में कार्बन तंतुओं का इस्तेमाल होता है। Carbon fibres are used in the manufacturing of components used in the automobile and aircraft. Automobile और एयरक्राफ्ट में कार्बन तत्वों का क्या होता है? उपयोग होता है। क्लियर। दूसरा स्टेटमेंट आपका लिखा है, कार्बन तंतु एक बार प्रयुक्त होने पर पुनः चक्रित नहीं किए जा सकते। Carbon fibres can't be recycled once used. अब यहां पर देखो, उपयुक्त कथनों में से कौन से सा सही है, हैं?
केवल एक सही है, केवल दो सही है कि एक और दो दोनों सही है, ना तो एक सही है और ना ही दो सही है। यहाँ पर आपको बताना है कि उपरोक्त कथनों में से कौन सा कथन आपका सही है। क्वेश्चन नंबर, जल्दी से फटाफट क्वेश्चन पढ़ें, ऑप्शन पढ़ें, आंसर दें, बताएँगे यहाँ पर गाइस। ठीक है, देखते हैं ना, यही तो असली परीक्षा है कि आपका प्रैक्टिस लेवल कितना है। थ्योरी पढ़ने के बाद आपका प्रैक्टिस लेवल कितना है। इसलिए तो मैं बोलता हूँ कि यदि बीपीएससी में साइंस में 30 में से 30 लाना है तो मोर एंड मोर प्रैक्टिस, ज्यादा से ज्यादा आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। जब यहाँ पर ये शानदार क्वेश्चन चलते हैं हमको लगता है टफ, क्यों? क्योंकि हम प्रैक्टिस नहीं करते हैं। देखो आप जानते हैं चाहे ऑटोमोबाइल सेक्टर हो या एयरक्राफ्ट हो, इन सभी में कार्बन तंतुओं का इस्तेमाल होता है। Carbon fibres everywhere is used, सभी जगह। इसमें नो डाउट ए स्टेटमेंट एक आपका सही है, एक तो सही है, ठीक है, एक आपका क्या सही है, ये तो आपका है बिल्कुल। तो देखो केवल दो ये गलत हो गया, ना तो एक और ना ही दो ये गलत हो गया, क्योंकि एक आपका सही लिखा है। अब जंग छिड़ेगी आपकी किसके बीच में, ए ऑप्शन और सी के बीच में। क्या केवल एक ही सही है या फिर आपके दोनों सही हैं? तो आज के समय की टेक्नोलॉजी में, आज के समय की टेक्नोलॉजी में कार्बन तंतुओं का रिसाइकलिंग, ठीक है, विभिन्न डेवलप टेक्नोलॉजीज हैं, कार्बन तंतुओं का जो आपका है रिसाइकलिंग ये पॉसिबल हुआ है। मतलब हम ये नहीं कह सकते कि इनको एक बार यूज करने के बाद पुनः चक्रित नहीं कर सकते हैं, किया जा सकता है। तो ये कथन आपका गलत लिखा है, क्योंकि कार्बन फाइबर्स आज की उन्नत टेक्नोलॉजीज के माध्यम से इनको हम रिसाइकिल कर सकते हैं, रिसाइकिल इनको किया जा सकता है। तो दूसरा क्या है, गलत है, क्योंकि किया जा सकता है, क्या लिखा है, नहीं, ये गलत लिखा है, किया जा सकता है। तो दूसरा स्टेटमेंट आपका गलत है, तो केवल एक कथन आपका सही है, आंसर आपका होगा ए, केवल एक आपका सही है। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका, ए हो जाएगा, ए हो जाएगा, याद रखिएगा बिल्कुल क्लियर। बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं कार्बन फाइबर्स, ठीक है, कार्बन फाइबर्स आपने देखा होगा एयरक्राफ्ट ऑटोमोबाइल्स में, और इनको हम रिसाइकिल कर सकते हैं, ये रियूजेबल है। आज की उन्नत तकनीकियों में आपके क्या है, रियूजेबल है। तो यहाँ पर राइट आंसर आपका होगा केवल एक आपका सही है। अगला प्रश्न आपका है क्वेश्चन नंबर नाइन, निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए, अंतरिक्ष में पिंड और उनका वर्णन। ठीक है, पहला आपका सेफीड, फिर लिखा है निहारिकाएँ, फिर लिखा है पल्सर। ये तीन आपके अंतरिक्ष पिंड जो आपके स्पेस में है, सेफीड, निहारिकाएँ और पल्सर, इनके सामने इनका वर्णन लिखा है और इन युग्मों में से कितने सही सुमेलित हैं ये आपको बताना है, कितने सही सुमेलित हैं ये आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर जो आपका है, ठीक है, नाइन, नौवां प्रश्न आपके सामने है गाइस। क्वेश्चन पढ़ें, ऑप्शन पढ़ें, आंसर दें, और सभी लोग गाइस सेशन को शेयर और लाइक करते जाइए ताकि और भी लोग जुड़ें। शानदार क्वेश्चन। अब देखिए ये लिखा है आपका सेफीड, इसके सामने लिखा अंतरिक्ष में धूल और गैस के विशाल बादल, गलत लिखा है क्योंकि ये निहारिका होती है तो ये भी गलत लिखा है।
ठीक है, ये भी आपका गलत लिखा है। सेफीड ये है आपका, सेफीड ये है। तारे जो आवर्ती रूप से जलते हैं, मतलब एक परिवर्तित तारा जो कि जलता बुझता जलता बुझता है, उसे क्या कहा जाता है? सेफीड कहा जाता है। ये जस्ट एक दूसरे के निहारिकाएं क्या है? अंतरिक्ष में गैसों के, ठीक है, धूल और गैस के विशाल बादल, नेबुला, ठीक है, इन्हीं निहारिकाओं से आकाश गंगा, ठीक है, आकाश गंगाओं में सौर मंडल, जैसे हमारा सौर मंडल आकाश गंगा का एक भाग है, तो गैसों के धूल बादल ये तो एक दूसरे के हैं, तो ये तो बिल्कुल गलत लिखे हैं, दोनों गलत आपके हैं <coughs> क्योंकि एक दूसरे का ये सामना लिखा है, एक दूसरे का बिल्कुल उल्टा लिख दिया है। क्लियर? <coughs> अब यहां पर होगा पल्सर। भाई पल्सर न्यूट्रॉन तारे हैं, ये हमें मालूम है। अंतरिक्ष में उच्च वेग से घूमते हुए न्यूट्रॉन तारे, ठीक है, न्यूट्रॉन तारे जब विशाल तारों का ईंधन खत्म हो जाता है तब उनका निपात, ये गलत लिखा है, लेकिन ये ऐसे नहीं बनते हैं आपके, ठीक है। पल्सर अंतरिक्ष में घूमते हुए क्या है, न्यूट्रॉन तारे हैं, ये हमें मालूम है कि पल्सर जो क्या है, न्यूट्रॉन तारे हैं, लेकिन जब कोई तारा खुद के आकार में, ठीक है, आकार और वजन से कंप्रेस हो जाता है, ठीक है, जब कोई भी तारा, ये कैसे बनते हैं, देखो न्यूट्रॉन तारे हैं लेकिन ऐसे नहीं बनते कि ईंधन खत्म हो जाए। जब कोई भी तारा खुद के आकार और वजन में कंप्रेस हो जाता है तो उसमें एक विस्फोट होता है, ठीक है, सुपरनोवा विस्फोट, तब इस तारे का निर्माण होता है। ऐसे नहीं बनते कि जब क्या हो जाए, ईंधन खत्म हो जाए। तो ये भी आपका गलत लिखा, इतना तो सही है कि ये न्यूट्रॉन तारे हैं, ये करेक्ट है, लेकिन ये जो बनने की मेथड लिखी है ना, ये गलत आपकी लिखी है। तो आंसर आपका होगा डी, इनमें से कोई नहीं, कोई नहीं, कोई नहीं आपका आंसर होगा, कोई नहीं, ठीक है, याद रखिएगा। तो यहां पर क्या हो जाएगा, ऑल रॉन्ग। देखो पल्सर आपके बीपीएससी में पूछा गया था, पल्सर क्या है पूछा गया था ना, तो आपने आंसर दिया था कि अंतरिक्ष में घूमते हुए न्यूट्रॉन तारे, सही है, लेकिन इनका फॉर्मेशन कब होता है, जब कोई तारा अपने आकार और वजन में कंप्रेस हो जाता है तो एक विस्फोट होता है, और उस विस्फोट से न्यूट्रॉन तारा आपका क्या है, बनता है। बनने की मेथड आपकी क्या है, गलत लिखी है, बनने की मेथड क्या है, गलत लिखी है, याद रखिएगा। तो यहां पर आंसर होगा इनमें से कोई नहीं, because ये तीनों आपके क्या है, गलत है। चलिए अगला क्वेश्चन आपका है दसवां, निम्नलिखित देशों में से किस एक के पास अपनी उपग्रह मार्गदर्शन नेविगेशन प्रणाली है? कौन सा एक देश अपनी उपग्रह टेक्नोलॉजी में इतना डेवलप है कि उसकी खुद की नेविगेशन यानी कि उपग्रह मार्गदर्शन प्रणाली है, खुद की है, खुद की है, ये आपको बताना है। जल्दी से क्वेश्चन पढ़िए, ऑप्शन पढ़िए, आंसर दीजिए। हाँ भैया, पल्सर एक बाइक भी होती है जो तेज स्पीड से चलती है, वैसे याद रखना, ऐसी पल्सर तेज गति से घूमते हुए ब्रह्मांड में न्यूट्रॉन तारे हैं। तो इनमें से कौन सा एक देश है जिसके पास अपनी खुद की, ठीक है, नेविगेशन, उपग्रह नेविगेशन, ये किसी पर डिपेंड नहीं है, अपनी उपग्रह नेविगेशन यानी कि सैटेलाइट नेविगेशन सिस्टम इसके पास खुद का है, ठीक है, खुद का है। तो यहां पर आंसर जो आपका होगा, करेक्ट आंसर होगा जापान, नो इजराइल। भाई हर जगह इजराइल थोड़ी आएगा, इजराइल अपनी रक्षा तकनीकी में सक्षम है, इसके पास जो डिफेंस टेक्नोलॉजी है बहुत अच्छी है, एग्रीकल्चर सिस्टम टेक्नोलॉजी बहुत अच्छी है, लेकिन हर जगह थोड़ी सक्षम होगा, ठीक है, हर जगह थोड़ी सक्षम होगा, याद रखिएगा। तो जापान, जापान, ठीक है, ऐसा देश जिसके पास खुद की अपनी उपग्रह नेविगेशन क्या है, प्रणाली है, तो राइट आंसर आपका होगा जापान, क्योंकि जापान टेक्नोलॉजी में बहुत ज्यादा डेवलप है, आप सभी जानते हैं। तो राइट आंसर जो आपका होगा जापान आपका हो जाएगा जाक्सा, जाक्सा, हाँ, जापान एक्सप्लोरेशन, जो आपका एक्सप्लोरेशन एजेंसी, जापान की जो अंतरिक्ष एजेंसी है जिसे हम जाक्सा के नाम से जानते हैं, जैसे इंडिया में इसरो है, ऐसी जापान में आपका क्या है, जाक्सा है। क्लियर गाइस? तो राइट आंसर क्वेश्चन नंबर टेन का क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। अगला प्रश्न आपका है क्वेश्चन नंबर इलेवन, पारा प्रदूषण, मर्क्यूरी पॉल्यूशन के बारे में, मर्क्यूरी पॉल्यूशन के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। ठीक है, regarding mercury pollution consider the following statement. Statement one, स्वर्ण खनन गतिविधि विश्व में पारा प्रदूषण का स्रोत है। Gold mining activity is a source of mercury pollution in the world. कोयला आधारित ऊष्मीय शक्ति संयंत्र, थर्मल जो आपके पावर प्लांट है, थर्मल पावर प्लांट से पारा प्रदूषण होता है। Coal based thermal power plants causes mercury pollution. पारा के संपर्क में आने का कोई ज्ञात सुरक्षा स्तर नहीं है, मतलब इससे कैसे बचा जा सकता है, कोई ज्ञात सुरक्षा स्तर नहीं है। There is no known safety level of exposure of mercury. उपरोक्त में से कितने कथन सही है? How many of the above statement are correct? केवल एक, केवल दो, सभी तीन या कोई भी नहीं। कौन सा कथन सही है? यहां पर यह आइडेंटिफाई करना कठिन हो जाता है कौन कौन से सही है, क्योंकि इसने ये नहीं बोला है एक सही है, दूसरा या तीसरा, ये नहीं है कि केवल एक सही है, कौन सा एक सही है। आपको ये नहीं बताना कि केवल एक, इसका मतलब ये नहीं है कोई भी इनमें से एक सही है, कोई भी इनमें से दो सही है, और क्या सभी तीनों सही है, इसका मतलब ये है, या कोई भी सही नहीं है, आपको बताना है। आप तो बताइए कितने कथन सही है, एक कथन या दो या तीनों सही है, आप ये बताइए, केवल ये आपको बताना है। क्लियर? तो यहां पर आंसर जो आपका होगा, करेक्ट आंसर जो आपका होगा क्या हो जाएगा? ठीक है, क्वेश्चन का आंसर स्वर्ण खनन गतिविधि विश्व में पारा प्रदूषण का स्रोत है, सही लिखा है। पारा प्रदूषण थर्मल पावर प्लांट से भी आपका होता है, ये भी सही है। और पारे के संपर्क में आने का कोई ज्ञात सुरक्षा स्तर अभी तक नहीं है, ये भी सही है। मतलब एक दो तीन तीनों सही है, तो आंसर होगा सी, सभी तीनों कथन आपके सही है। पारा प्रदूषण का स्रोत गोल्ड माइंस और आपके थर्मल पावर प्लांट है, और अभी इसके संपर्क में आने का कोई ज्ञात सुरक्षा स्तर नहीं है, तीनों राइट है। ठीक है, तीनों राइट है, याद रखिएगा।
ठीक है, तीनों आपके क्या राइट है, तो आंसर आपका क्या हो जाएगा? सी। सी आपका क्या होगा? करेक्ट आंसर होगा, याद रखेंगे। अगला प्रश्न आपका है क्वेश्चन नंबर बारहवां, हरित हाइड्रोजन, हरित हाइड्रोजन यानी किसके बारे में? ग्रीन हाइड्रोजन के बारे में, ठीक है, आपको बताना है। ग्रीन हाइड्रोजन, हरित हाइड्रोजन, ग्रीन हाइड्रोजन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। Consider the following statement regarding green hydrogen. इसे आंतरिक दहन इंटरनल कंबशन इंजन के लिए ईंधन के रूप में सीधे इस्तेमाल किया जा सकता है। इसे प्राकृतिक गैस के साथ मिलाकर ताप या शक्ति जनन के लिए ईंधन के रूप में इस्तेमाल किया जा सकता है। इसे वाहन चालन के लिए हाइड्रोजन ईंधन प्रकोष्ठ में इस्तेमाल किया जा सकता है। अब यहां पर आपको बताना है, देखो इंटरनल कंबशन इंजन में एज अ फ्यूल डायरेक्टली, इसके अलावा नेचुरल गैस के साथ मिक्स करके ताप, ठीक है, हीट एंड पावर जनरेशन के लिए और वाहन चालन के लिए हाइड्रोजन ईंधन फ्यूल चैम्बर में से डायरेक्टली यूज कर सकते हैं। उपरोक्त में से कितने कथन आपके सही है आपको बताना है। कितने कथन आपके सही है आपको बताना है। एक, दो, तीनों कितने कथन आपके सही हैं? तो देखिए हाइड्रोजन, ग्रीन हाइड्रोजन जो आपका हरित हाइड्रोजन है, इसे बिल्कुल हम आंतरिक दहन के लिए ईंधन के रूप में यूज कर सकते हैं। इसे नेचुरल गैस के साथ मिलाकर ताप या पावर जनरेशन के लिए भी यूज किया जा सकता है और इसे वाहन चालन के लिए हाइड्रोजन ईंधन प्रकोष्ठ में, इसके लिए हमें क्या बनाना पड़ेगा? हाइड्रोजन ईंधन चैम्बर प्रकोष्ठ बनाना पड़ेगा। जो अभी हमारे पास क्या होते हैं, पेट्रोल इंजन प्रकोष्ठ होते हैं, ऐसी हमें हाइड्रोजन ईंधन चैम्बर बनाना पड़ेगा, तब हम वाहन चालन के लिए भी इसे यूज कर सकते हैं। तो तीनों कथन आपके सही हैं, आंसर आपका हो जाएगा सी। तीनों स्टेटमेंट आपके सही है, तो राइट आंसर आपका होगा सी। सी आपका क्या होगा? करेक्ट आंसर होगा, याद रखिएगा। क्लियर गाइस, बिल्कुल अच्छे तरीके से सारे क्वेश्चन को पढ़ना है और बिल्कुल यहां पर आपको क्या है बताना है। देखो ये क्वेश्चन आपके एग्जाम्स के लिए बहुत ही शानदार है, बहुत ही हेल्पफुल है और बिल्कुल आप अच्छे से पढ़ेंगे तो आपके, आपका जो लेवल है ना, एक आपका अलग लेवल होगा, ठीक है, अलग लेवल होगा, याद रखिएगा, ठीक है, अलग लेवल होगा। तो यहां पर आपको बिल्कुल अच्छे तरीके से इनको समझना है, पढ़ना है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। Consider the following statement. Bharat अपने पास यूरेनियम निक्षेप डिपॉजिट होने के बावजूद अपने अधिकांश विद्युत उत्पादन के लिए कोयले पर निर्भर है। आप जानते हैं कि भारत में वाणिज्यिक ऊर्जा की अप्लाई किससे होती है सबसे ज्यादा? ताप विद्युत, कॉमर्शियल एनर्जी ताप विद्युत 67% सबसे ज्यादा, जबकि भारत के पास यूरेनियम निक्षेप बहुत ज्यादा है, फिर भी भारत विद्युत के लिए किस पर निर्भर है? ताप विद्युत यानी कोयले पर निर्भर है, कोल पर आपका डिपेंड है। दूसरा आपका स्टेटमेंट है, विद्युत उत्पादन के लिए कम से कम 60% तक समृद्ध एनरिक्ड यूरेनियम का होना आवश्यक है।
विद्युत उत्पादन के लिए, ठीक है, 60 प्रतिशत तक समृद्ध यूरेनियम, जिसे हम एनरिक यूरेनियम के नाम से जानते हैं, होना आवश्यक है। तो इनमें से आपको बताना है कि कौन से कथन सही है, कौन से कथन सही है यह आपको बताना है। कथन एक और कथन दो दोनों सही है तथा कथन दो कथन एक की सही व्याख्या है। कथन एक और कथन दो दोनों सही है तथा कथन दो कथन एक की सही व्याख्या नहीं है। कथन एक सही है किंतु कथन दो गलत है, कथन एक गलत है किंतु कथन दो सही है। अब यहाँ पर आपको बताना है, शानदार क्वेश्चन आपका है कि भारत के पास यूरेनियम के समृद्ध भंडार होते हुए भी भारत का अधिकांश विद्युत उत्पादन ताप विद्युत से होता है, ताप विद्युत यानी कोयले से होता है, ठीक है। और दूसरा जो आपको बताना है तो देखो पहला बिल्कुल सही लिखा है, दूसरा गलत लिखा है, क्योंकि कम से कम पांच प्रतिशत, ठीक है, फाइव परसेंट, कितने परसेंट गाइस, साठ प्रतिशत नहीं, पांच प्रतिशत यूरेनियम विद्युत उत्पादन के लिए हमें पांच प्रतिशत समृद्ध यूरेनियम, फाइव परसेंट समृद्ध यूरेनियम की आवश्यकता होती है। यहां पर जो सिक्सटी परसेंट लिखा है वो गलत लिखा है, तो आंसर सी होगा, कथन एक सही है, कथन दो गलत है आपका। सी राइट आंसर आपका हो जाएगा, कथन एक सही है किंतु कथन दो जो आपका है ये आपका गलत है। ठीक है गाइस, चलिए आगे बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन आपका है चौदहवां, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथनों पर देखो, ये आपके मर्सोपियल हैं, यहाँ पर देख सकते हैं मर्सोपियल, इनको मर्सुपियल या मर्सोपियल कहते हैं। मर्सोपियल यानी कि कंगारू, ये आपके कंगारू हैं। यदि आप ना समझो तो मैं आपको बता दूँ, शिशुधानी स्तनी मर्सुपियल या मार्सोपियल प्राकृतिक रूप से भारत में नहीं होते हैं। Marsupial do not occur naturally in India. कथन दो, दूसरा कथन, शिशुधानी स्तनी केवल परभक्षी रहित पर्वतीय घास स्थलों में ही पनप सकते हैं। Marsupial can can thrive only in predator free mountain grasslands. अब आपको बताना है कि मार्सोपियल यानी कंगारू, यहां पर आपको मैंने सिंपल कर दिया, बता दिया कि मार्सोपियल जिनमें थैली पाई जाती है, ये थैली, ये आपके स्तनधारी हैं, मेटाथीरिया यानी कि माध्यमिक स्तनधारी हैं जो अविकसित बच्चों को जन्म देते हैं और इनके संतानों का विकास इनमें पाई जाने वाली थैली जिसे मार्सोपियल थैली के नाम से जानते हैं। तो यहां पर आपको बताना है कि कौन सा कथन सही है और कौन सा आपका क्या है, गलत है। क्लियर? तो यहां पर देखो, शिशु धानी स्तनी मर्सोपियल प्राकृतिक रूप से भारत में नहीं होते, सही लिखा है, क्योंकि ये कहां पर होते हैं, ऑस्ट्रेलिया। ये आपको कहां पर मिलेंगे, ऑस्ट्रेलिया में मिलेंगे, ठीक है, अमेरिका में मिलेंगे, यहां पर आपको मिलेंगे ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका, ठीक है, और अफ्रीकाई देशों में देखने को मिलेंगे। कंगारू ऑस्ट्रेलिया, देखते हैं ना कि भैया ऑस्ट्रेलिया के लोगों को कंगारू कहते हैं, कंगारू ऑस्ट्रेलिया अमेरिका में, ये भारत में नहीं मिलते हैं। भारत में आपके क्या नहीं मिलते हैं, तो ये गलत, बिल्कुल यहाँ पर लिखा है नहीं होते हैं, सही लिखा, सॉरी ये सही लिखा है, नहीं होते हैं।
शिशुधानी स्तनी केवल परभक्षी रहित पर्वतीय घास स्थलों में नहीं, ये गलत लिखा है। ये आपके कहां पर? रेगिस्तान एरिया में, डेजर्ट एरिया में, रेगिस्तान में, वन में, ठीक है, वर्षा वन में, वर्षा वन, यहां पर आपके पनप सकते हैं। ये आपका गलत लिखा है जो आपका है, तो यहां पर सही कथन आपका एक होगा और दूसरा आपका गलत हो जाएगा। तो कथन एक सही है किंतु कथन दो गलत है, सी आपका सही हो जाएगा, सी आपका सही हो जाएगा। कथन एक सही है, कथन दो गलत है। कथन एक सही है भैया, ये भारत में नहीं होते हैं, सही लिखा है। ये कहां पर होते हैं? ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका में। ये क्या है आपके? मध्यम स्तनधारी, मेटाथीरिया स्तनधारी है ये, मध्यम स्तनधारी जो अविकसित शिशु को जन्म देते हैं और इनके शिशु का विकास इनमें पाई जाने वाली ये थैली देखो, थैली है ना, इसके अंदर भर लेते हैं, मर्सोपियन थैली में होता है। अगला क्वेश्चन आपका है, निम्नलिखित प्राणी जात पर विचार कीजिए। कंसीडर द फॉलोइंग एनिमल्स. ये देखो, ये प्राणी जात है आपकी, ये मैकाकू, ये मैकाकू आपका है, ये आपका सांभर हिरण, सांभर, ठीक है, सांभर है, और ये आपका जो है सिवेट, मालाबार में पाया जाने वाला सिवेट, मालाबार सिवेट है। ये तीन प्राणी हैं, मैकाकू, ठीक है, सांभर और आपका सिवेट, जो कि मालाबार कोस्ट में पाया जाता है। इनमें से कौन सूर्यास्त यानी कि रात्रि में सक्रिय होते हैं? कौन रात्रि में सक्रिय होते हैं ये आपको बताना है। जैसे चोर होते हैं ना, रात्रि में सक्रिय होते हैं, तो इनमें से कौन रात्रि में सक्रिय होता है आपको बताना है। जल्दी से फटाफट क्वेश्चन पढ़ें, ऑप्शन पढ़ें, आंसर दें गाइस, और सभी लोग सेशन को शेयर और लाइक करते जाइए ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग जुड़े। शानदार क्वेश्चन आपके सामने चल रहे हैं। इनमें से कौन रात्रि में सक्रिय होते हैं ये आपको बताना है। केवल एक, केवल दो, सभी तीन या कोई भी नहीं। रात्रि में सक्रिय होने वाले जो नाइट में एक्टिव होते हैं, ठीक है, दिन में नहीं, नाइट में, रात्रि में सक्रिय होने वाले कौन से हैं? लॉयन टेल्ड मैकाकू, शेर की पूंछ वाला मैकाकू, ये सांभर और ये आपका सिवेट। तो यहां पर भाई देखो, मैकाकू ये जो आपका है दैनिक प्राणी है, ठीक है, दैनिक प्राणी यानी कि ये कब आपका एक्टिव होता है? डे टाइम, ये डे में होता है, ये आपका डे में होता है। तो यहां पर देखो डे में होता है ये, तो ये वाला आपका नहीं होगा। अब यहां पर देखो सांभर, सांभर हिरण एक मायावी हिरण है। कैसा हिरण है ये? मायावी हिरण। देखा होगा ना, सीता जी का हरण हुआ था, मायावी हिरण आया था, मायावी हिरण आया था, मरीची, मरीची नाम सुना है ना, एक मायावी हिरण है। और सिवेट, ये दोनों जो आपके हैं ये रात्रि में एक्टिव होते हैं, ये रात्रि में, ये रात्रि में एक्टिव होने वाले प्राणी हैं। तो आंसर हो जाएगा केवल दो, यानी कि आपका आंसर होगा दो और आपका तीन, केवल दो, बी आपका राइट आंसर होगा, बी करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा।
ठीक है, बी आपका क्या होगा, राइट आंसर हो जाएगा, याद रखिएगा। तो यहाँ पर देखो ये आपका है मैकाकू, ये दिन में एक्टिव होता है, दिन में, और ये दो आपके हैं रात में एक्टिव होते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन आपका है, सोलहवां प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कुछ छत्रकों मशरूमों में औषधीय गुण होते हैं, कुछ छत्रकों में मन प्रभावी साइकोएक्टिव गुण होते हैं, कुछ छत्रकों में कीटनाशी गुण होते हैं, कुछ छत्रकों में छत्रकों में जैव संधिशील बायोल्यूमिनेसेंट गुण होते हैं। ठीक है, यहाँ पर आपको बताना है जो आपके हैं, बिल्कुल यहाँ पर आप बताएँगे जो आपका है। ठीक है, एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है, सम फंगी है बायोल्यूमिनेसेंट प्रॉपर्टी, ठीक है, सम बिहेव्स have insecticide property, some, ठीक है, हाइप्स हैव फाइकोलॉजिकल प्रॉपर्टीज और some mushrooms have medicinal properties. अब यहाँ पर आपको उपरोक्त में से कितने कथन सही है या आपको आंसर देना है, केवल एक, केवल दो, केवल तीन या सभी चार, बताएँगे जल्दी से फटाफट। क्वेश्चन को रीड करें, ऑप्शन को रीड करें, आंसर दें। बिल्कुल यहाँ पर देखो सारे क्वेश्चंस आपके बहुत ही शानदार हैं और ये सारे क्वेश्चन आपके एग्जाम्स के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसलिए इनको अच्छे तरीके से आपको पढ़ना है। तो राइट आंसर, ठीक है, बीपीएससी का पेपर उठा के देख लीजिएगा, नहीं मिलेगा आपको प्रीवियस ईयर में। यहाँ पर ये सारे स्टेटमेंट आपके सही हैं। छत्रक यानी कि जो आपके मशरूम, कुछ मशरूमों में औषधीय गुण होते हैं मेडिसिनल, कुछ आपके क्या होते हैं मन प्रभावी जो मन को मोहित कर लेते हैं, कुछ पेस्टिसाइड कीटनाशक हैं और कुछ आपके जैव संदीपीशील बायोल्यूमिनेसेंट आपके गुण रखते हैं। तो आंसर आपका हो जाएगा डी, डी आपका राइट आंसर। अगला प्रश्न आपका है, भारतीय गिलहरियों के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। गिलहरी देखो, देखा होगा गिलहरी, ये गिलहरी है आपकी इंडियन स्क्वेरल, इंडियन स्क्वेरल जो आपकी है, रीडिंग इंडियन स्क्वेरल्स कंसीडर, ठीक है, फॉलोइंग स्टेटमेंट्स। भारतीय गिलहरी के संदर्भ में कुछ कथन नीचे दिए हैं, इनको पढ़ना है। ये भूमि में बिल बनाकर अपने नीड़ का निर्माण करती हैं, जमीन में बिल बनाकर अपने नीड़ का निर्माण करती हैं। ठीक है, नीड़ का, नीड़ मतलब क्या होता है, घोंसला, जो इनका घोंसला है जहाँ पर ये रहती हैं। ये अपने भोज्य पदार्थों जैसे कि दृढ़ फलों, नट और बीजों को भूमि के अंदर जमा करती हैं। ये सर्वभक्षी होती हैं। उपरोक्त में से कितने कथन सही हैं? How many of the above statement are correct? केवल एक, केवल दो, सभी तीन या कोई भी नहीं। बिल्कुल यहाँ पर देखिए कितने शानदार क्वेश्चन मैं आपके लिए लेकर के आ रहा हूँ। आपके सामने कहीं से भी क्वेश्चन आ जाएगा तो आप, ठीक है, इतने अच्छे तरीके से पढ़ करके बताएँगे।
इतने अच्छे तरीके से पढ़ करके बताएंगे। ये भूमि में बिल बनाकर अपने नीट का निर्माण करती है, सही है। आप लोग अभी जानते नहीं हैं, गिलहरी भारतीय गिलहरी, पेड़ों पर रहने वाली गिलहरी अलग है। भारतीय गिलहरी बिल बनाती है, पेड़ों पर चढ़ती है, लेकिन जमीन में बिल बनाकर के क्या है, रहती है। ये इंडियन गिलहरी की विशेषता है। राइट है स्टेटमेंट वन। ये अपने भोज्य पदार्थों जैसे कि दृढ़ फलों, नट और बीजों को भूमि के अंदर जमा करती है, गलत लिखा है। ये कभी भी फूड का कलेक्शन नहीं करती है, भोजन संग्रहण नहीं करती है। जो मिला खाया, मतलब जब मन हुआ तब खाया और वहीं पर खत्म कर दिया। ये कभी भी भोजन का संग्रहण नहीं करती है, याद रखिएगा, ठीक है। और ये सर्वभक्षी होती है, बिल्कुल ये फ्रूट्स, अखरोट, नट खाती है और सर्वभक्षी यानी कि कीटों को भी खाती है। तो ये भी सही लिखा है, ये भी सही लिखा है, दूसरा गलत लिखा है। तो दो स्टेटमेंट आपके सही होंगे, केवल दो कथन सही है, यानी पहला और तीसरा सही है, पहला और तीसरा सही है, याद रखिएगा। दूसरा आपका क्या है, गलत है, ठीक है। देखा है गांव में बिल में होती है भैया, देखा है, आप लोगों ने नहीं देखा होगा, आप लोगों ने नहीं देखा होगा इसलिए आपको नहीं मालूम है। देखिएगा अच्छे तरीके से। क्वेश्चन नंबर 18, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कंसीडर the following statements. कुछ सूक्ष्म जीव जल के क्वथनांक से ऊपर के तापमान वाले वातावरण में पनप सकते हैं। कुछ सूक्ष्म जीव जल के हिमांक से नीचे के तापमान वाले वातावरण में पनप सकते हैं। कुछ सूक्ष्म जीव तीन से कम पीएच वाले अत्यंत अम्लीय वातावरण में पनप सकते हैं। उपरोक्त में से कितने कथन सही हैं? केवल एक, केवल दो, सभी तीन या कोई भी नहीं। आपको बताया था मैंने सूक्ष्म जीवों के बारे में। सूक्ष्म जीव जो कि हमारे मित्र और शत्रु हैं। जीवाणु, जीवाणु उन सभी जगहों पर पाए जाते हैं, जीवाणु उन सभी जगहों पर पाए जाते हैं जहां पर जीवन की लिटिल पॉसिबिलिटी होती है। आपको बताया था मैंने, मतलब ये गर्म जल के झरनों में जहां पर टेम्परेचर 100 डिग्री सेल्सियस से ऊपर है, या ठंडे ग्लेशियर जो आपके ग्लेशियर है जहां पर टेम्परेचर 0 डिग्री सेल्सियस से क्या है, नीचे है, या ऐसे वातावरण में जहां पर बहुत ज्यादा एसिडिक मीडियम या जहां बहुत ज्यादा क्षारीय माध्यम है, मतलब जीवाणु उन सभी जगहों पर पाए जाते हैं जहां पर जीवन की क्या होती है, लिटिल पॉसिबिलिटी होती है, ठीक है, लिटिल पॉसिबिलिटी होती है। तो यहां पर एक, दो और तीन, तीनों स्टेटमेंट सही है, तो क्या हो जाएगा, सभी तीन, तीनों कथन आपके सही हैं, तीनों कथन आपके सही है। मैं आपको पहले बता चुका हूं कि बैक्टीरिया उन सभी जगहों पर पाए जाते हैं जहां पर जीवन की थोड़ी सी भी क्या है, संभावना होती है, थोड़ी सी भी क्या होती है, संभावना होती है, याद रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन आपका है क्वेश्चन नंबर 19, निम्नलिखित में से कौन किसी वृक्ष या लकड़ी के लट्ठे में बने छिद्र में से कीटों को खुरचने के लिए लकड़ी का औजार बनाता है? मत्स्य, मार्जार, फिशिंग कैट या ओरंगुटान या ऊद बिलाव या sloth bear. Who among the following makes wooden tools for scraping out insect from holes made in a tree or log?
ठीक है, पेड़ों, पेड़ है आपके वृक्ष हैं, ठीक है, वृक्ष या लकड़ी के लट्ठे में बने छिद्र में से कीटों कीटों को खुरचता है, खाता है उनको। कौन कीटों को खाने के लिए लकड़ी का औजार बनाता है? ठीक है, कौन बनाता है? यहाँ पर आपको बताना है, जल्दी से क्वेश्चन पढ़ें, ऑप्शन पढ़े, आंसर दे। तो यहाँ पर राइट आंसर आपका होगा बिल्कुल, ठीक है, औरंगुटान। औरंगुटान अब ये लगभग आपके दिखाई नहीं देते हैं, ये भाई बंदरों की ही प्रजाति है जिसको औरंगुटान कहते हैं। ये लकड़ी का औजार बनाते हैं और लकड़ी के लट्ठे या छिद्र में से कीटों को खुरच करके खाते हैं। इस तरीके से आपके क्या दिखाई देते हैं, बहुत स्मार्ट होते हैं ये, ठीक है, बहुत ज्यादा क्या होते हैं, स्मार्ट होते हैं, याद रखिएगा। हाँ, ये जो क्वेश्चन में यही है, इसी को क्या कहते हैं, औरंगुटान, यही कहलाता है आपका औरंगुटान, इसी को बोला जाता है औरंगुटान। एक आपका मंकी ही है, बंदर ही है, याद रखिएगा, बहुत ही स्मार्ट है, ठीक है, बहुत ही स्मार्ट मंकी है, याद रखिएगा, ये बहुत स्मार्ट दिखते थे, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपका है, भारत के कतिपय तटीय क्षेत्रों में प्रचुर मात्रा में उपलब्ध इल्मेनाइट और स्टाइल निम्नलिखित में से किसके समृद्ध स्रोत हैं? भारत के कुछ तटीय क्षेत्रों में, कतिपय का मतलब होता है कुछ तटीय क्षेत्रों में, हर जगह नहीं, कुछ तटीय क्षेत्रों में प्रचुर मात्रा में पाया जाने वाला इल्मेनाइट और स्टाइल निम्नलिखित में से किसके समृद्ध स्रोत हैं? ये अयस्क हैं और इनमें से क्या निकाला जाता है, यह आपको बताना है। यह आपको बताना है कि इल्मेनाइट और स्टाइल, ठीक है, इल्मेनाइट और स्टाइल किसके समृद्ध स्रोत हैं, यह आपको बताना है। तो बिल्कुल राइट आंसर यहाँ पर आपका होगा इल्मेनाइट और आपका स्टाइल, ये टाइटेनियम के समृद्ध स्रोत हैं। टाइटेनियम जिसका, जिसे रणनीतिक धातु कहते हैं, जिसका उपयोग शस्त्र, अस्त्र शस्त्र बनाने में किया जाता है। टाइटेनियम एक आपका रणनीतिक धातु है और इल्मेनाइट और आपके स्टाइल ये किसके अयस्क हैं, टाइटेनियम के हैं। तो राइट आंसर आपका होगा डी। और ये कुछ समुद्र तटीय क्षेत्रों में क्या है आपके पाए जाते हैं। अगला प्रश्न आपका है 21, निम्नलिखित फसलों में कौन सी एक मीथेन और नाइट्रस ऑक्साइड दोनों का सर्वाधिक महत्वपूर्ण मानवोद्भवी स्रोत है? निम्नलिखित फसलों में से कौन सी एक मीथेन और नाइट्रस ऑक्साइड दोनों का सर्वाधिक महत्वपूर्ण मानव उद्भवी स्रोत है? मानव उद्भवी स्रोत है कौन सा एक खेत, ठीक है, या कौन सी एक फसल मीथेन गैस और नाइट्रस ऑक्साइड दोनों का सर्वाधिक महत्वपूर्ण स्रोत है, यह आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर जो आपका है गाइस 21, 21 आपके सामने है। क्वेश्चन पढ़े, ऑप्शन पढ़े, आंसर दें। तो बिल्कुल राइट आंसर आपका होगा धान का खेत, ठीक है। धान के खेत में आपने देखा होगा मेथेनोजेन जो आपके बैक्टीरिया है मीथेन का उत्पादन करते हैं, साथ ही साथ नाइट्रस ऑक्साइड और धान मानव उद्भवी क्या है आपकी फसल है, मनुष्य के द्वारा उगाई जाने वाली, जो कि मीथेन का और नाइट्रस ऑक्साइड दोनों का एक महत्वपूर्ण स्रोत है। तो राइट आंसर आपका होगा गाइस धान यानी पैडी।
अगला क्वेश्चन आपका है क्वेश्चन नंबर बाईसवां, भारत के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। With reference of India consider the following statement. Monazite दुर्लभ मृदाओं का स्रोत है। Monazite is a source of rare earths. Monazite में थोरियम होता है। भारत की समस्त तटवर्ती बालुकाओं में मोनाजाइट प्राकृतिक रूप से होता है। भारत में केवल सरकारी निकाय ही मोनाजाइट संसाधित या निर्यात कर सकते हैं। उपरोक्त में से कौन से कथन सही हैं? Which of the following above statements are correct? कौन से कथन सही है? मोनाजाइट, ठीक है, मोनाजाइट सैंड के बारे में, इंडिया के रिगार्डिंग मोनाजाइट सैंड के बारे में आपको बताना है। ठीक है, जल्दी से क्वेश्चन पढ़ें, ऑप्शन पढ़ें, आंसर दें। हर जगह सरकारी ऑप्शन काम में नहीं आएगा। मोनाजाइट दुर्लभ मृदाओं का स्रोत है, सही है। मोनाजाइट से क्या निकालते हैं? थोरियम, थोरियम जो कि एक आपका, ठीक है, एटॉमिक फ्यूल है आपका। भारत की समस्त तटवर्ती बालुकाओं में, देखो गलत लिखा है, देखो ये जो आपका किससे, बालू, ठीक है, बालू से निकलता है। बालू जो आपकी है मोनाजाइट, बालू मोनाजाइट, बालू से निकलता है, ये क्लियर है। इसी से आपका थोरियम निकाला जाता है, लेकिन सभी जगह नहीं। कहां पर आपका बालू जो आपकी है तटीय क्षेत्र, केरल है आपका, आंध्र प्रदेश है, इनके तटीय क्षेत्र में। ऐसे तो भारत में नौ तटवर्ती राज्य है, हर जगह की बालू में नहीं होता है। क्या लिखा है? भारत की समस्त तटवर्ती बालुकाओं में मोनाजाइट प्राकृतिक रूप से होता है, जो कि गलत लिखा है। कहां पर? केरला, आंध्र प्रदेश, केरला और आंध्र प्रदेश की तटीय क्षेत्र की जो आपकी बालू है वहां से आपका निकाला जाता है। और भारत में केवल सरकारी निकाय ही मोनाजाइट संसाधित या निर्यात कर सकते हैं, सही है। तीसरा गलत है, आंसर होगा वन टू का फोर, आंसर होगा आपका वन टू का फोर, तीसरा गलत है। आप लोग भावनाओं में बह जाते हैं, स्टेटमेंट को पढ़िए वो क्या बोल रहा है, भावनाओं में नहीं बहना है, स्टेटमेंट को पढ़िए और उसके बाद क्या है आंसर दीजिए। ठीक है, क्लियर गाइस? कभी कभी नहीं ऐसे ही क्वेश्चन आएंगे, एवरीडे इसी तरीके के क्वेश्चन आपके आएंगे ताकि आपके दिमाग की बत्ती खुले कि अभी हमें और पढ़ना है। क्वेश्चन नंबर 23, क्यूबिट, ठीक है, क्यूबिट शब्द का उल्लेख निम्नलिखित में से कौन से एक प्रसंग में होता है? The word qubit is mentioned in which one of the following context? Qubit शब्द का उल्लेख निम्नलिखित में से किस एक प्रसंग में होता है आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर जो आपका है 23 आपके सामने है। जल्दी से क्वेश्चन पढ़ें, ऑप्शन पढ़ें, आंसर दें सभी लोग गाइस जो भी सेशन में जुड़े हैं। शानदार क्वेश्चन, क्लाउड सेवाएं, क्वांटम संगणन, दृश्य प्रकाश संचार प्रौद्योगिकी या बेतार संचार प्रौद्योगिकियां।
क्यूबिट वर्ड जो आपका है किस संदर्भ में उपयोग होता है, ये आपको बताना है। तेईसवां प्रश्न गाइस आपके सामने है। तो राइट आंसर जो आपका होगा क्यूबिट वर्ड का उपयोग होता है क्वांटम संगणन के क्षेत्र में। राइट आंसर होगा क्वांटम कंप्यूटिंग। करेक्ट आंसर जो आपका होगा क्वांटम संगणन यानी कि क्वांटम कंप्यूटिंग के क्षेत्र में क्यूबिट शब्द का इस्तेमाल किया जाता है। क्वेश्चन नंबर 24, निम्नलिखित संचार प्रौद्योगिकियों पर विचार कीजिए। Consider the following communication technologies. निकट परिपथ close circuit like television, radio आवृत्ति अभिनिर्धारण रेडियो फ्रिक्वेंसी आइडेंटिफिकेशन, ठीक है, बेतार स्थानीय क्षेत्र network, wireless local area network. उपरोक्त में से कौन सी लघु परास युक्तियाँ प्रौद्योगिकियाँ मानी जाती हैं? लघु परास, ठीक है, लघु परास मतलब शॉर्ट रेंज, ठीक है, शॉर्ट रेंज टेक्नोलॉजीज मानी जाती हैं जो कम परास वाली हैं, कम परास यानी शॉर्ट रेंज टेक्नोलॉजीज हैं, कौन सी हैं? जल्दी से फटाफट क्वेश्चन पढ़िए, ऑप्शन पढ़िए, आंसर दीजिए, ठीक है। यहाँ पर बताना है केवल एक और दो, केवल दो और तीन, केवल एक और तीन या एक दो तीन। कौन सी शॉर्ट रेंज टेक्नोलॉजीज हैं, लघु परास जो आपकी तकनीकियाँ हैं जहाँ पर शॉर्ट रेंज फ्रिक्वेंसी, ठीक है, लघु परास आवृत्ति का उपयोग होता है, ये आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर जो आपका है 24, तो राइट आंसर आपका होगा डी, बिल्कुल आपका होगा तीनों, ठीक है, निकट परिपथ, close circuit like television, radio आवृत्ति अभिनिर्धारण और आपका बेतार स्थानीय क्षेत्र नेटवर्क, तीनों, तो आंसर आपका हो जाएगा डी, तीनों लघु रेंज, ठीक है, शॉर्ट परास जो आपका लघु परास आवृत्ति का यूज करती हैं, राइट आंसर आपका होगा डी। अगला क्वेश्चन आपका है 25, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स. 25वां प्रश्न गाइज आपके सामने है, जल्दी से क्वेश्चन पढ़ें, ऑप्शन पढ़ें, आंसर दें। 30 क्वेश्चन है, इनको खत्म करना हमें एक सही टाइम पर। बिल्कुल यहाँ पर बताना है, जैव परत बायोफिल्म मानव ऊतकों के भीतर चिकित्सकीय अंतरीपों, ठीक है, अंतरीपों पर बन सकती है, अंतरीपों पर बन सकती है। जैव परत खाद्य पदार्थ और खाद्य प्रसंस्करण सतहों पर बन सकती है। जैव परत प्रतिजैविक प्रतिरोध दर्शा सकती है। उपरोक्त कथनों में से कौन सा सही है? Which of the following statement are correct? जैव परत मानव ऊतकों के भीतर चिकित्सकीय अंतरीपों पर बन सकती है। जैव परत बायोफिल्म खाद्य पदार्थों और खाद्य प्रसंस्करण सतहों पर बन सकती है। जैव परत प्रतिजैविक प्रतिरोध दर्शा सकती है। आपको बताना है कौन से कथन सही हैं। क्वेश्चन नंबर जो आपका है, जल्दी से फटाफट क्वेश्चन पढ़ें, ऑप्शन पढ़ें, आंसर दें।
ठीक है, जल्दी से फटाफट क्वेश्चन पढ़िए, ऑप्शन पढ़िए, आंसर दीजिए। तो आंसर यहाँ पर जो आपका है राइट आंसर, ठीक है, राइट आंसर जो आपका है करेक्ट आंसर होगा बिल्कुल एक, दो और आपका तीन। जैव परत प्रतिजैविक प्रतिरोध दर्शा सकती है। जैव परत खाद्य पदार्थों के ऊपर जैव परत, ठीक है, जो आपके ऊतक, ठीक है, अंतरीप है, चिकित्सकीय, उन पर बन सकती है। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा डी, यानी कि one two three correct answer आपका होगा डी। अगला प्रश्न आपका है क्वेश्चन नंबर जो आपका है 26, प्रजैविक प्रोबायोटिक्स के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। प्रजैविक प्रोबायोटिक्स, प्रजैविक जीवाणु और ईस्ट दोनों के बने होते हैं। प्रजैविकों में जीव खाए जाने वाले खाद्य में होते हैं, किंतु वे नैसर्गिक रूप से हमारी आहार नली में नहीं पाए जाते हैं। प्रजैविक दुग्ध शर्कराओं के पाचन में सहायक हैं। उपरोक्त कथनों में से कौन सा सही है? Which of the following statement above statement is are correct? कौन से कथन सही है आपको बताना है। प्रोबायोटिक्स, जब हमें अपच जैसी स्थितियाँ होती है तब हमें डॉक्टर प्रजैविक, ठीक है, प्रजैविक यानी कि प्रोबायोटिक्स लेने की सलाह देता है। प्रोबायोटिक लेने की सलाह क्यों नहीं देता है? डिटेल में ही भाई पूरा एक्सप्लेन है, ठीक है, सारी चीजें आराम से पढ़िए, ठीक है, आराम से पढ़िए, सारी चीजें डिटेल में ही एक्सप्लेन है आपका। प्रजैविक जो आपके हैं प्रोबायोटिक्स, जब हमें अपच जैसी प्रॉब्लम होती है तो डॉक्टर क्या करता है? प्रजैविक यानी प्रोबायोटिक्स लेने की सलाह देता है। क्यों देता है, उसका कारण क्या है? क्योंकि ये देखो जीवाणु और ईस्ट दोनों के बने होते हैं प्रोबायोटिक्स। प्रजैविक जीव खाए जाने वाले खाद्य में होते हैं, किंतु नैसर्गिक रूप से हमारी आहार नली में नहीं पाए जाते। ये गलत लिखा है, क्योंकि ये हमारी आहार नली में, हमारी आंत में, हमारे मुँह में, ठीक है, हमारे स्टमक में एवरीवेयर प्रेजेंट होते हैं, जो कि भोजन को पचाने के लिए आवश्यक जीवाणुओं का क्या करते हैं, निर्माण करते हैं और पाचन क्रिया में हमारी क्या करते हैं, सहायता करते हैं, पाचन में सहायक होते हैं। जब हमें अपच की बीमारी होती है तब डॉक्टर्स हमें प्रोबायोटिक्स प्रजैविक लेने की सलाह क्यों देता है? क्योंकि ये हमारे पाचन में क्या करते हैं, हेल्प करते हैं। तो यहाँ पर आंसर जो आपका होगा दूसरा गलत है, ठीक है, पहला और तीसरा सही है, तो आंसर आपका होगा सी। दूसरा गलत है, पहला और तीसरा आपका सही है, तो राइट आंसर आपका हो जाएगा सी। सी आपका क्या होगा, करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न आपका है क्वेश्चन नंबर जो आपका है 27, जलवायु कार्रवाई ट्रैकर, क्लाइमेट एक्शन ट्रैकर, जो विभिन्न देशों के उत्सर्जन अपचयन के लिए दिए गए वचनों की निगरानी करता है, क्या है? क्लाइमेट एक्शन ट्रैकर, ठीक है, याद रखिएगा, climate action tracker CAT, short में क्या बोलते हैं इसको? सीएटी कैट कहते हैं। क्या कहते हैं? कैट, क्लाइमेट एक्शन ट्रैकर, जो कि विभिन्न देशों के उत्सर्जन अपचयन के लिए गए दिए गए वचनों की निगरानी करता है, ये क्या है? अनुसंधान संगठनों के गठबंधन द्वारा निर्मित डेटाबेस, जलवायु परिवर्तनों के अंतरराष्ट्रीय पैनल का स्कंद बिंग, जलवायु परिवर्तन पर संयुक्त राष्ट्र ढांचा अभिसमय के अधीन समिति या संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम और विश्व बैंक द्वारा संवर्धित वित्त पोषित agency. CAT climate action tracker क्या है? क्या है भाई, क्या है आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर जो आपका है गाइस 27 आपके सामने है। 27वां प्रश्न, तो यहाँ पर क्लाइमेट एक्शन ट्रैकर अनुसंधान संगठनों के गठबंधन द्वारा निर्मित एक डेटाबेस है जो क्लाइमेट, ठीक है, मतलब तापमान को औसत डेढ़ से दो डिग्री सेल्सियस कम करने के लिए प्रतिबद्ध है, मतलब टेम्परेचर वृद्धि को ये कम करता है। किसके लिए? जलवायु परिवर्तन को रोकने के लिए क्या है, काम करता है। तो ये आपका अनुसंधान संगठनों के गठबंधन द्वारा निर्मित एक क्या है आपका डेटाबेस है। तो राइट आंसर आपका होगा ए। अगला प्रश्न आपका है 28, कभी-कभी समाचारों में उल्लिखित गुच्छी के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। गुच्छी, गुच्छी के संदर्भ में, गुच्छी के संदर्भ में आपने पढ़ा होगा कई बार न्यूज़पेपर में गुच्छी, गुच्छी का बहुत ज्यादा उल्लेख होता है। तो गुच्छी के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है, आपको बताना है, ठीक है, बताना है। यहां पर क्वेश्चन नंबर जो आपका है गाइस 28वां, यह एक कवक है, यह कुछ हिमालयी वन क्षेत्रों में उगती है। उत्तर पूर्वी भारत के हिमालय की तलहटी में इसकी वाणिज्यिक रूप से खेती, कॉमर्शियल रूप से खेती की जाती है। उपरोक्त में से कौन से कथन सही सही है आपको बताना है। केवल एक सही है, केवल तीन सही है, एक और दो सही है, दो और तीन सही है। शानदार प्रश्न। गुच्छी क्या है? मशरूम, ये तो आपको क्लियर हो गया होगा। तो गुच्छी मशरूम पहला तो सही है, कवक है, तो पहला सही है, मतलब इतना हमें पता चल गया कि ये नहीं होगा, ये नहीं होगा। अब बचेगा सी और ए। सी और ए में से आपको बताना, डी तो यार वैसे भी नहीं होगा। पहला क्लियर देखो ये मशरूम है लिख दिया, तो ये कवक है, तो पहला तो शत प्रतिशत सही है, पहला सही है तो डी गलत हो गया, ठीक है, और आपका बी गलत हो गया क्योंकि यहां पहला है ही नहीं है। अब बचा केवल ए और सी, तो ए और सी में से आपको बताना है। मतलब इतना तो यार कॉमन सेंस आप लगा सकते हो कि सामने फिगर बना है, मशरूम आपको दिख रहा है, कवक है, मशरूम है, मतलब सही है पहला, तो जहां पहला नहीं होगा वो ऑप्शन गलत, तो देखो डी गलत और आपका बी गलत। अब सी और केवल ए बचा है, इनमें से आपको बताना है, इनमें से आपको बताना है, तो बिल्कुल राइट आंसर, ठीक है, राइट आंसर जो आपका होगा क्या हो जाएगा, एक और दो सही है, मतलब आपका सी होगा, सी करेक्ट आंसर, एक और दो सही है, एक और दो सही है, क्योंकि ये हिमालय के वन क्षेत्रों में अपने आप उगती है, इसकी खेती नहीं की जाती है, कॉमर्शियल फार्मिंग नहीं होती है इसकी, ये अपने आप हिमालय के कुछ वन क्षेत्रों में उगता है। गुच्छी एक मशरूम है, गुच्छी क्या है, एक आपका मशरूम है, याद रखिएगा।
ठीक है, मशरूम है, तो राइट आंसर आपका होगा करेक्ट आंसर सी, एक और दो आपके सही है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न आपका है 29, उनतीसवां क्वेश्चन आपका है, निम्नलिखित में से कौन सा पक्षी नहीं है? Which of the following is not a bird? Golden mahseer, Indian nightjar, spoonbill या व्हाइट आइबिस। निम्नलिखित में से कौन सा एक पक्षी नहीं है, ये तो आप बता दीजिए। हो सकता है शायद आज के सेशन का सबसे सिंपल प्रश्न आपका यही हो, सबसे सिंपल प्रश्न आज के सेशन का यही हो, कौन सा एक पक्षी नहीं है? Which of the following is not a bird? I think it is a simple question today session. सबसे सिंपल है ये, simplest question of the today session, मुझे यही लग रहा है। सभी का आंसर क्या है, सही आना चाहिए, तो बिल्कुल राइट आंसर गोल्डन महासीर एक क्या है, मछली है। ठीक है, ये मछली है आपकी गोल्डन महासीर आपकी एक फिश है, ठीक है, जो कि आपकी क्या है, विलुप्त प्राय, सॉरी संकटापन्न है अभी, अभी संकटापन्न यानी कि इंडेंजर्ड है। महासीर जो आपकी गोल्डन महासीर एक आपकी क्या फिश है। ठीक है, चलिए अंतिम क्वेश्चन आज के सेशन का आखिरी प्रश्न आपका है, मियावाकी पद्धति किसके लिए विख्यात है? मियावाकी, ये देखो लिखा है आपका मियावाकी सिस्टम, ये किसके लिए विख्यात है? What is Miyawaki method famous for? शुष्क और अर्धशुष्क क्षेत्रों में वाणिज्यिक कृषि का संवर्धन, अनुवांशिकता रूपांतरित पुष्पों का प्रयोग कर उद्यानों का विकास, शहरी क्षेत्रों में लघु वनों का सृजन, तटीय क्षेत्रों और समुद्री सतहों पर पवन ऊर्जा का संग्रहण। मियावाकी किसके लिए विख्यात है? मियावाकी जो आपका सिस्टम है, तो बिल्कुल यहाँ पर राइट आंसर जो आपका होगा करेक्ट आंसर शहरी क्षेत्रों में लघु वनों का सृजन, तो राइट आंसर आपका सी होगा। तो ये थे गाइस आपके टॉप थर्टी क्वेश्चन जो आज के सेशन में आपने किए। आई होप आप सभी को समझ में आया होगा, बहुत सारी चीजें आपको न्यू मिली और एवरीडे, ठीक है, एवरीडे आपको 30 के तीसों क्वेश्चन नए ही देखने को मिलते हैं, रिपीटेड यहाँ पर बहुत कम होते हैं। तो गाइस सेशन कैसा लगा सभी लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके, ठीक है, जरूर बताइएगा। साथ ही साथ सभी लोग सेशन को शेयर कर दें, लाइक कर दें, ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग जुड़े, पढ़ें और अपने एग्जाम्स की तैयारी को सफल बनाएं। अगले सेशन में मुलाकात करूंगा ऐसे ही क्वेश्चंस के साथ में। आप सभी को नमस्कार गाइस, जय हिंद।